हेलो हेलो, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम बायो अमन है और स्वागत करता हूं आप सभी का आज के शानदार वीडियो में। बात करेंगे class Duetromycetes, class एस्कोमाइसिटीज पढ़ा, फाइकोमाइसिटीज पढ़ा, बेसिडियोमाइसिटीज पढ़ा। बताइए कितनी माइसिटीज हम लोग पढ़ लिए, आह, कितनी पढ़ लिए बताओ। पढ़ते पढ़ते तो नींद भी आ जाती होगी, तो सो जाया करो, जब नींद आ जाए तो सो जाया करो, फिर उठ के पढ़ने लगा करो, है ना। नींद आए तो खूब अच्छे सो, लेकिन उसके बाद उठो तो तुरंत पढ़ने लगो। अगर मैं पर्सनली भाई अपनी बात बताऊं तो मेरे बिस्तर के बगल में किताबें रखी होती हैं, ठीक है, नोट्स रखी होती, ढेर सारे पेन रखे होते हैं। अब मैं आपको अभी तो ऐसे दिखा नहीं सकता, नहीं तो कैमरा अगर घूमता तो मैं बटन लगा घुमा के दिखाता आपको, ठीक है। नोट्स रखी हैं, किताबें रखी हैं, इन कुछ इंग्लिश बुक्स रखी हुई हैं, जैसे अभी रखी है दीपक एंड संजीव चोपड़ा ब्रदरहुड, एक जो है बिजनेस फैमिलीज की जो है स्टोरी है। हेडफोन रखा हुआ है, कीज रखी हुई हैं, ढेर सारी बुक्स <laughs> है ना। तो भाई मेरा तो खैर ऐसा ही है, उसी में लेट जाता हूँ क्योंकि मेरे को ही लेटना होता है और तो कोई है नहीं मेरे पास, है ना। तो <laughs> कुछ गलत मत सोचना भाई, ठीक है ना, उल्टा सीधा देखो। Fungi आज हम लोग पढ़ेंगे class Duetromycetes, ठीक है। क्या पढ़ेंगे? Class Duetromycetes, ठीक है। क्लास ड्यू डी यू ई है भैया, sorry T R O, deuteromycetes, ठीक है। Class Duetromycetes बहुत छोटा सा जो है ये क्लास है और इसमें बहुत ही ज़्यादा हमें कम चीज़ें पढ़नी पड़ेंगी। अगर हम देखेंगे बीएससी या एमएससी के अकॉर्डिंग या फिर हम टीजीटी या फिर पीजीटी के अकॉर्डिंग देखेंगे तो बहुत थोड़ा सा इसके बारे में पढ़ना होगा, ठीक है। duetromycetes को हम लोग जो है Fungi इम्परफेक्टी के नाम से जानते हैं, जो सबसे महत्वपूर्ण और इम्पोर्टेंट बहुत बात है, ठीक है, जिसको हमें ध्यान रखना है। duetromycetes के मेंबर को also known as fungi imperfecti, ठीक है, Fungi इम्परफेक्टी के नाम से इसको जाना जाता है, ठीक है। इम्परफेक्टी के नाम से क्यों जाना जाता है? क्योंकि ये परफेक्ट स्टेज और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इस क्लास के मेंबर में मेंबर में एब्सेंट होता है, ठीक है। Fungi इम्परफेक्टी के नाम से इसे क्यों जाना जाता है? क्योंकि इस क्लास के मेंबर में जो परफेक्ट स्टेज होती है, ठीक है, मेच्योर स्टेज, या फिर इसमें जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है वो एब्सेंट होता है, ठीक है। किसमें? duetromycetes के मेंबर में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं होता है, ठीक है। अगर मैं आपसे एक छोटा सा क्वेश्चन पूछूं कि बताइए बेसिडियोमाइसिटीज के मेंबर में कौन सा रिप्रोडक्शन होता है, तो कौन सा रिप्रोडक्शन एब्सेंट होता है? सिंपल सा क्वेश्चन, एब्सेंट होता है। आप बताइए, क्वेश्चन है पिछली क्लास यदि आपने देखा हो तो, फाइकोमाइसिटीज के मेंबर में कौन सा रिप्रोडक्शन होता है, ठीक है, और वो किसके द्वारा होता है, ये जो है नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, ठीक है। देखिए इस क्लास में शामिल क्या होते हैं, तो इस क्लास में शामिल, इस क्लास में शामिल Fungi एस्को, एस्कोमाइसिटीज की असेक्सुअल स्टेज होती हैं, ठीक है। इस क्लास के जितने भी Fungi शामिल हैं, जितने भी Fungi इसमें आते हैं, वो एस्कोमाइसिटीज की असेक्सुअल स्टेज होती हैं, ठीक है। जो एस्कोमाइसिटीज में जो असेक्सुअल स्टेज होता है उन्हीं को हम लोग बोल देते हैं कि ये class duetromycetes के मेंबर हैं, ठीक है। अगर इनमें हम माइसीलियम देखें, ठीक है, तो माइसीलियम इसमें होता है ब्रांच्ड और वो होता है सेप्टेट। ब्रांच्ड होता है, कैसा होता है? ब्रांच्ड होता है, शाखित होता है, और आपका कैसा होता है? और होता है सेप्टेट, है ना, तंतुमय होता है, ठीक है। तो देखो अगर एक क्वेश्चन है मेरा आपसे, है ना, देखो हमेशा मैं क्वेश्चन पूछूँगा ही अगर पढ़ाऊँगा तो, बताइए किस क्लास के मेंबर में असेप्टेट माइसीलियम पाया जाता है? क्वेश्चन है आपसे कि बताइए which class of member found in aseptate mycelium. Aseptate mycelium किस क्लास के मेंबर में पाया जाता है? चार क्लास आपके पास दी गई हैं, पहला एस्कोमाइसिटीज, दूसरा फाइकोमाइसिटीज, तीसरा बेसिडियोमाइसिटीज एंड फोर्थ is आपका deuteromycetes, ठीक है। क्या है? deuteromycetes. बताइए इन चार में से कौन सा सही ऑप्शन है? एक, दो, तीन, चार। नीचे कमेंट बॉक्स में जल्दी से कमेंट करके बताइए, ध्यान से, ठीक है, ऐसे मस्ती मस्ती करके ना बता देना। क्या होता है कि इसमें, इसमें कुछ मेंबर, ठीक है, अगर इनके Nutrition देखा जाए, Nutrition तो सम मेंबर आर सैप्रोफिटिक, ठीक है, and some are parasitic nature के, ठीक है। सैप्रोफिटिक मतलब क्या होता है? मृतोपजीवी, ठीक है, मरे हुए जीवों से ये अपना भोजन प्राप्त करते हैं, मरे हुए जीवों से अपना खाना बनाते हैं, ठीक है, सैप्रोफिटिक। पैरासिटिक मतलब क्या होता है? परजीवी, ठीक है, किसी दूसरे जीव पर ये निर्भर रहते हैं और उन्हीं से अपना खाना लेते हैं, ठीक है। तो जो duetromycetes के मेंबर होते हैं वो आपके सैप्रोफिटिक और पैरासिटिक नेचर के भी होते हैं, ठीक है। इसमें असेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता नहीं है, तो इसमें रिप्रोडक्शन कैसा होगा? सॉरी, इसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन क्या होता है? अब्सेंट होता है, ठीक है। तो रिप्रोडक्शन कैसा होगा? जाहिर सी बात है असेक्सुअल होगा, है ना, अलैंगिक जनन होगा। किसमें? duetromycetes में। तो अलैंगिक जनन होगा तो किसके द्वारा होगा? तो अलैंगिक जनन में बन, अलैंगिक जनन होता है बाई कोनिडिया फॉर्मेशन के द्वारा असेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। किसमें? duetromycetes के मेंबर में, ठीक है। किसके द्वारा? बाई कोनिडिया फॉर्मेशन के द्वारा, ठीक है। ये है आपका duetromycetes. इसके कुछ एग्जाम्पल्स हैं, इसको मिटा दूं, जैसे यहाँ पे साइड में आप इसको लिख लीजिए, मिटा दूं फिर आगे बढ़े, बताइए। इस जगह मिटा दूं, यहाँ पे इतना कोनिडिया बनता है यहाँ पे। एग्जाम्पल आपके हैं, जैसे मैं कुछ आपके Fungi के नाम बताता हूँ, जैसे है अल्टरनेरिया सोलानाई, ठीक है। जो अल्टरनेरिया सोलानाई है वो डिजीज कॉज करता है, कौन सी? अर्ली ब्लाइट ऑफ पोटैटो, ठीक है। Early blight of potato disease cause करता है कौन? अल्टरनेरिया सोलानाई। फिर है सेरको, सेरकोस्पोरा परसोनाटा, ठीक है। जो सेरकोस्पोरा परसोनाटा ये जो Fungi है ये कौन सी डिजीज कॉज करता है? तो ये करता है टिक्का डिजीज कॉज करता है। किसमें? ग्राउंड नट में, ठीक है। ग्राउंड नट में आपने टिक्का डिजीज सुना होगा, ट्वेल्थ में आप लोगों ने पढ़ा होगा, ठीक है। अगर कुछ याद है तो, नहीं याद है तो कोई बात नहीं, है ना। तो आपने क्या देखा? अल्टरनेरिया सोलानाई देखा, फिर सरकोस्पोरा सर्कोस्पोरा प्रिसोना परसोनाटा देखा जो टिक्का डिजीज कॉज कर रहा है। इसके बाद जैसे आपने देखा कोले कोलेटोट्रिकम कोलेटोट्रिकम फैलेक्टम, ठीक है, ये कौन सी डिजीज काज करता है? ये काज करता है red rot of sugar cane. गन्ना जब आप चूसते हो ना तो उसके बीच में कभी कभी लाल लाल आप देखते होगे, तो वो एक डिजीज होती है जो एक फंगस कॉज करता है। कौन सा करता है? कोलेक्टोट्रिकम फैलेक्टम, ठीक है, कैलेक्टोट्रिकम फैलेक्टम नामक एक फंगस होता है जो red rot of sugar cane disease को कॉज करता है, ठीक है। इसके बाद आपकी है हेलमेंथो हेलमेंथो स्पोरियम ओरिजे, ठीक है, जो हेलमेंथोस्पोरियम ओरिजे होता है वो कौन सी डिजीज कॉज करता है? तो वो करता है लीफ स्पॉट ऑफ राइस, ठीक है। फिर एक फंगस और है जिसको बोलते हैं फ्यूसेरियम, फ्यूसेरियम डिजीज कॉज करता है जिसको बोलते हैं wilt disease of pigeon pea, ठीक है। तो ये आपके डिजीज कॉज करता है कौन? फंगस। ये सभी इस साइड जो लिखे हैं अल्टरनेरिया सोलोनाई, ठीक है, सर्कोस्पोरा परसोनोटा, ठीक है, कोलेक्टोट्रिकियम फैलेक्टम, ठीक है, हेलमिंथोस्पोरियम ओरिजाई या फिर फ्यूजेरियम, ये डिजीज कॉज करते हैं आपकी, ठीक है, एक प्रकार के फंगस होते हैं। अब बोलोगे भैया इनके नाम बड़े अजीब तरीके के हैं, तो नाम हैं तो हैं, ठीक है। अब आपको अच्छे तरीके से इनको याद करना है, अब आप समझिए कैसे याद कर सकते हैं, ठीक है। तो इसी के साथ ये duetromycetes की क्लास ख़त्म हुई। नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी विचार, अपने डाउट्स ज़रूर दीजिएगा। धन्यवाद।